मसकार धबर 24 एक्स्प्रिस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ अलुष्टा प्रधान मंद्री मोदी ने कहा कि आज यहां लगपती दीदी का महासा मिलन हो रहा है मेरी बहने यहां बड़ी संख्या में उपस्तिर है आज यहां से देश भर के लाखों सक्खी मंदलों के लिए 6,000 करोड से अधिक किराशी जारी की गई मेरी सभी माताओं बहनों को बहुत बहुत शुवेशा प्रधान मंद्री नरींद्र मोदी रविवार को महाराश के जलगाव कहुंचे इस दुरान प्रधान मंद्री मोदी ने उन 11,00,00 नई लगपती दीदी को प्रमान पत्र दे कर सम्माने किया जिन्हों ने उनके तीसरे कारेकाल के दुरान इस मुकाम को हासित किया है प्येम मोदी ने 25,00 करोड का डिवॉल्विंग फंड भी तारी किया समारों के दुरान प्येम मोदी ने लोगों को संबोधित भी किया गोलकाता के महला डॉक्टर से दुषकर्म हत्याकान को लेकर पुरे दीश में मची बवाल की बीच प्येम मोदी ने महलाओं के खिलाफ हत्या चार मुद्दे पर भी बयान दिया उन्होंने कहा कि माताओं बेहनों और बेटियों को सशक्त करने के साथ ये उनके जुरक्षा भी देश की प्रात्मिकता है मैंने लाग के लिए से बार बार इस मुद्दे को उठाया है आज देश का कोई भी राज्य हो मैं अपनी बेहन बेटियों के दर्द और गुस्से को समझता हूँ मैं एक बार फिर देश के हर राजनितिक दल से हर राज जो सरकार से कहूंगा कि महलाओं के खिलाब अब राध एर एक अक्षम में पाप है जो भी दोशी है उसे बाक्षा नहीं जाना चाहिए किसी भी ρूप में उसकी मदद करने वालों को बाक्षा नहीं जाना चाहिए अस्पताल हो स्कूल हो सरकार हो या पुलिस विबस्था जिस इस थर पर लापरवाई हुई है उसके जवाब देखी होनी चाहिए सब का हिसाब किया जाना चाहिए उपर से नीचे तक संदेश बहुत असपश्ट जाना चाहिए कि पाप अक्षम में है सरकारे आती जाती रहेंगी लेकिन महलाओं के जीवन की रक्षा और उनके समान की रक्षा समाज के तौर पर और सरकार के तौर पर हम सब की बहुत बड़ी जिम्मदारी है प्रिदान मंतरी ने कहा कि आज इतनी बड़ी संख्या में देश की बहने बेटिया यहां है मैं आपको इविशेश रूप से बताना चाहता हूँ पहले शिकायत रहती थी कि समय पर FIR दर्ज नहीं होती सुनवाई नहीं होती मामलों में देरी होती थी हमने भार्ती नयाय सहिता में ऐसे अनेक रुकावट हटा दी है महिलाओं और बच्चों पर अत्याचार को लेकर इसमें एक विस्त्रत कानून बनाया गया है अगर पीडित महिलाए थाने नहीं जाना चाहती तो वो घर बैटे EFIR दर्ज करा सकती है हमने ये भी सुनुश्चित किया है कि थाना स्तर पर कोई भी EFIR से शेड़चार नहीं कर पाएगा उन्होंने कहा कि नए कानूनों में नाबाले को कि खिलाफ यौन अपरादों के लिए मृतिव दंट और आजीवन कारवास का प्रावदान किया गया है बेटियों के साथ शादी के नाम पर दोका धड़ी के कई मामले सामने आये हैं पहले इसके लिए कोई सपष्ट कानून नहीं था भारतिये नयाय सहीता में भी शादी के जूटे वादे और धोके को सपष्ट रूप से परिभाशित किया गया है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि महिनाओं के खिलाफ अत्याचार रोकने के लिए कि इंदु सरकार हर तरह से राजसरकारों के साथ है हमें भारतिय समाद से इस मांसिता को खत्म करके ही रुक न होगा इसलिए आज भारत विकास के पत्पर आगे बढ़ रहा है और इसमें महराश्र की बहुत बड़ी भूमिका है महराश्र विक्सित भारत का एक चमकता सितारा है